Let's make some no knead focaccia इसके लिए सबसे पहले हम यीस्ट को ब्लूम करेंगे। वंस ऐसे बबल्स फॉर्म होने लग जाए then इसके अंदर फोर कप्स ऑफ़ मैदा को ऐड करना है। Give it a good mix अपने हाथ को ग्रीस करो एंड इसे स्ट्रेच एंड फोल्ड मोशन में हर साइड से फोल्ड करो। इसमें एक्टिव मेहनत तो नहीं है, लेकिन इस प्रोसेस को हम चार बार करेंगे एंड हर बार थर्टी थर्टी मिनट्स के लिए हम इसे प्रूव करेंगे। ध्यान से देखना, जैसे जैसे मैं इसे टच कर रहा हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एंड सपल होता जा रहा है कम टुगेदर होता जा रहा है। इसका रीजन है कि ग्लूटेन दो तरीके से डेवलप होता है। एक, उसे एक्टिवली नीड करो सेकंड उसे रेस्ट करने दो। और हाँ एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आप इसे हैंडल करो, अपने हाथ को वेट ज़रूर कर देना, वरना ये हाथ से चिपकेगा। ये फोर्थ टाइम मैंने किया एंड इस टाइम काफ़ी कम टुगेदर हो चुका है। फाइनली कोई भी बेकिंग ट्रे लेनी है, उसके ऊपर अच्छे से ऑलिव ऑयल को स्प्रेड करेंगे एंड then अपने डो को उसके ऊपर रख देंगे। डिम्पल्स मारने एंड जो भी टॉपिंग करनी है आप यहाँ पे कर सकते हो। इसको हम लास्ट टाइम एक बार प्रूव करेंगे। एक घंटे के लिए इसमें काफ़ी ज़्यादा राइज हो जाएगा and now it's ready to be baked इसको 200 डिग्री सेल्सियस पे 20 टू 20 मिनट्स के लिए बेक करना है या फिर जब तक ऊपर डार्क ब्राउन क्रस्ट ना आए। फाइनली टेस्ट एंड एंजॉय बहुत मज़ेदार बनी थी।